झट से बहुत कुछ सीखना है, टीआरएस क्लिप्स हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए। सर, आप एक cancer surgeon हो, मतलब जो लेट स्टेजेस ऑफ cancer होते हैं, कभी कभी ट्यूमर्स बहुत बड़े बन जाते हैं आपके बॉडी के अंदर। तो correct me if I am wrong, आप एक cancer surgeon होने के नाते उन ट्यूमर्स को निकालते हो बॉडी से, करेक्ट? मुझे ये बताओ कि आपके पूरे surgery के करियर में सबसे मुश्किल operation क्या था? मतलब जहाँ आपको भी लगा कि यार ये क्या है, सबसे चैलेंजिंग operation क्या था?
<laughs> वैसे तो काफ़ी थे, लेकिन एक मैं कभी भूल नहीं सकता। आ, एक 18 साल का लड़का था और उसको एक बड़ा ट्यूमर था चेस्ट में, करीबन 20 सेंटीमीटर का था, सेंटीमीटर का, यानी फुटबॉल के जितना, आप फुटबॉल खेलते हो इसलिए बोल रहा, तो उसका इसके साइज का ट्यूमर था।
कितना बड़ा था? 20 सेंटीमीटर।
और सब टेस्ट में बताया गया था कि ये ट्यूमर जो है वो हार्ट के बाजू से आ रहा है और निकालना मोस्ट इम्पॉसिबल है।
पर एक मिनट सर, चेस्ट में कैसे बना?
तो उसमें एक टाइप का नर्व्स रहता है पीछे से, और वो नर्व्स जो रहते हैं ना, अपनी नसें बोलते हैं कि नसों से अपनी हाथ खोलते हैं, तो ये नसें रहती है जो अपनी बैक से यानी स्पाइनल कॉर्ड से बाहर आती है, तो वो नसों से वो ग्रो हुआ था। तो इसको बोलते हैं नसों का ट्यूमर, मीनिंग इंग्लिश में इसको बोलते हैं श्वानोमा या न्यूरोब्लास्टोमा, वॉट एवर। तो हम लोग ने पहले सोचा नहीं था, हमको लगा हार्ट से करीब है, सब जगह है, तो सब लोग ने बोला ट्राई करते हैं, हम लोग ने भी बोला। तो मैंने जैसे उनका अंदर दूरबीन डाला, हम दूरबीन से करते हैं ये operation है, ये जो अंदर छेद करके कैमरा डाले जाते हैं, काट के नहीं करते।
दूरबीन मतलब?
तो एक ज़माना था कि हम लोग छाती काट के खोल के करते थे, अभी ये सब cancer की operation दूरबीन से होती है, छोटी-छोटी छेदों में से होती है। और जैसे आपके कैमरा है तो 40 गुना ज़्यादा दिखता है उसमें, जो अपनी आंखों को भी नहीं दिखता है वो 40 गुना ज़्यादा वो कैमरा से दिखता है। आप डिस्कवरी के चैनल के जब देखते हैं मूवीज़, कैसे छोटी-छोटी बातें दिखती है, तो हमने अंदर डाला तो हमारी सरप्राइज ऐसी थी कि वो जो ट्यूमर था वो नसों से आ रहा था पीछे से, और वो इतना इजीली निकलने वाला था, जैसे हम निकालने की कोशिश करें तो वहाँ से एक जो खून की मेन नली आती है जिसको बोलते हैं इंफीरियर वेना केवा, उसके ऊपर चिपका हुआ था। अभी कैसा है कि surgery में ना आप इतने आगे बढ़ गए थे कि 80% निकल गया था, लेकिन 20% रह गया था,
मतलब निकल गया था एज इन आप काट रहे थे।
सब जगह से छूट गया था। हाँ, सब जगह से छूट गया था, सिर्फ 20% रह गया था। बट यहाँ पे ना surgeon का ईगो बीच में आता है, अरे 80 टक्का तो निकल गया, 20 टक्के के लिए क्या है, करते हैं कोशिश, करते हैं कोशिश, हम करते रहे करते रहे, 3-4 घंटे करते रहे। फाइनली उधर जो मेन अपनी जो खून लेके आके वाली नस है वहाँ पे थोड़ा सा छेद हो गया, और वो छेद होने के बाद में हमको लगा अभी कैसे चेंज करें, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे कार्डियक surgeon तो नहीं आ सकता।
लेकिन भगवान की इच्छा थी, हमने उसको क्लैम्प किया, सूचर किया। आज बराबर बारह साल हो गए वो बच्चे को, अभी वो अठारह साल का था, अभी उसको दो बच्चे हैं। वो आप परसों ही मेरे को आके मिल के गया। इतना अच्छा लगा कि मेरे को इसको देख रहा के लगा था कि ये जिया कि नहीं मरेगा, operation टेबल पे मरेगा ऐसे हमको लग रहा था, लेकिन जिया भी और अच्छी तरह से जी भी रहा है। तो ये केस मैं कभी भूल नहीं सकता, क्योंकि अठारह साल था, आगे उसकी लाइफ बहुत थी, मेरे हाथ में उसने पूरा विश्वास से मेरे ऊपर ये cancer का operation करो ऐसे बोला था, और कुछ हो जाता तो क्या होता। तो ये, ये सोचने के टाइम ये कभी-कभी ना आपको सोचना चाहिए कि ये आपके स्किल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, ऊपर कोई है जो हर टाइम आपको मदद करना चाहता है। बस तीस सेकंड उसकी याद करो, हो जाता है।
surgery में भगवान का रोल रहता है?
हाँ, मेरा तो हर टाइम कहना है और मेरे रेसिडेंट्स को भी बोलता हूँ कि surgery में आप, आप अकेले कभी भी नहीं हो। जब भी मुश्किल आए पाँच सेकंड भगवान की याद करो, अपने आप मार्ग खुल जाता है। और ये मेरे साथ एक दो बार नहीं, पचास साठ बार हुआ है। तो है, समथिंग is there, universe में है, और वो बिलीव करना चाहिए।
um, सर थोड़ा अजीब सवाल है पर मैं जस्ट जानने की कोशिश कर रहा हूँ। आपने कहा कि आप लैप्रोस्कोपी के थ्रू करते हो, मतलब छोटे छेद से आप operation करते हो, पर इतना बड़ा ट्यूमर छोटे छेद से निकलता कैसे है?
हाँ हाँ, छोटे छोटे हाँ, करेक्ट। हाँ, ये बड़ा अच्छा <laughs> आंसर है। आपको अगर सेब दिया जाए, यानी एप्पल, और सेब को आपको मैंने बोला कि ये सेब को एक लाइन में करो, तो आप क्या करोगे? तो सेब को स्पाइरली काटोगे।
उफ,
तो ये जो इतना बड़ा ट्यूमर है, आपके हाथ में शॉपिंग बैग है, तो शॉपिंग बैग जैसी बैग अपने मेडिसिन में अवेलेबल है जो अंदर डाली जाती है, उसके अंदर वो ट्यूमर डाला जाता है। यानी कि जब हम काटेंगे तो आजू बाजू में नहीं फैलना चाहिए।
आप पीसते हो ट्यूमर को।
हाँ, पीस सॉसेजेस बोलते हैं ना, उस टाइप के पूरे ऐसे ऐसे करके उसके पीसेस आते हैं। <laughs> सो ये टेक्नोलॉजी इतनी आगे गई है कि कभी सोचा भी नहीं था कि बाईस सेंटीमीटर का ट्यूमर एक या डेढ़ सेंटीमीटर के इससे पूरा निकलेगा। तो ये अमेजिंग टेक्नोलॉजी है।
तो बेसिकली इस वाले surgery में उनके दिल की एक आर्टरी, आर्टरी नहीं when, when almost cut गई थी और उसको आपने बंद करके,
when कट गई थी, बंद कर, वो भी हमने दूरबीन से किया, कभी सोचा ही नहीं था। और आपको आश्चर्य होगा कि ये हमने जो पब्लिश किया तो ये दुनिया का पहला जो मेन वेन का टेयर था वो दूरबीन से रिपेयर किया हुआ पहला केस था।
उफ,
बट उस टाइम सोचा नहीं था कि हम पहली कर रहे हैं या दूसरी कर रहे हैं। उस time necessity is a mother of invention जैसे उस टाइम हो गया, तो करने के लिए क्या करना चाहिए, तो ये कर दिया। बट वो सोच के नहीं किया कि ये बहुत दुनिया का बड़ा और इतना फर्स्ट हम operation कर रहे हैं, हो गया।
हम्म। आ, एक थोड़ा सा फिर से बेसिक सा सवाल है, पर ये मैं बस जानने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे हमेशा लगा कि मान लो अगर टेस्टीज में ट्यूमर हुआ है, या जैसे आपने कहा कि चेस्ट में ट्यूमर हुआ है, तो हमेशा मुझे ये लगता था कि अगर चेस्ट में ट्यूमर हुआ होगा तो एक कार्डियक सर्जन ही surgery करेगा, या अगर मान लो किडनी में हुआ है तो एक वो नेफ्रो सर्जन करेंगे।
करेक्ट, यूरोलॉजिस्ट करेगा।
पर फिर एक ऑन्कोलॉजिस्ट अलग-अलग बॉडी पार्ट्स पे कैसे करते हैं? मतलब और, और मतलब ऑन्कोलॉजिस्ट की प्रोफेशन एग्जिस्ट क्यों करती है? आप मेरा सवाल समझे?
समझ गए, समझ गए।
हाँ, ये मैं इन रिस्पेक्ट के साथ कह रहा हूँ, ऐसे नहीं कह रहा हूँ।
नहीं नहीं <laughs> नहीं नहीं, ऐसा है कि दुनिया में पाँच छः देश ही है।
जी।
एक अपना देश है, एक ब्राज़ील है, एक ऑस्ट्रेलिया है और दो तीन साउथ अमेरिकन देश हैं। यहाँ पे सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट करके उसका नाम दिया जाता है।
जी।
यानी आपका बेसिक पोस्ट ग्रेजुएशन होने होने के बाद आपको तीन साढ़े तीन साल ऐसे इंस्टीट्यूट में काम करना है जो ऊपर से नीचे सिर्फ cancer का ट्रीटमेंट करते हैं। सो मुंह का cancer का ट्रीटमेंट या थायराइड का cancer या गुदद्वारे का यानी संडास की जगह का cancer, किडनी का cancer. सो ये जो ट्रेनिंग है ये टाटा cancer हॉस्पिटल में होता है, या अपने यहाँ पे अभी करीबन चालीस ऐसे इंस्टीट्यूट्स है इंडिया में जहाँ पे इसका ट्रेनिंग होता है। इसको डिग्री मिलता है एम सी एच और इनको बोला जाता है सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट। तो जैसे है कि सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट है वो लाइसेंस कि आप ऊपर से नीचे तक कोई भी cancer ट्रीट करो except brain tumour. Brain tumour छोड़ के बाकी सब ट्यूमर्स हम करते हैं और हार्ट का ट्यूमर जो है वो सिर्फ कार्डियक सर्जन करते हैं, लेकिन बाकी सबका ट्रेनिंग इस तीन चार सालों में किया जाता है। सो हम लोग ऊपर से नीचे तक सब टाइप के cancer का operation का ट्रेनिंग है हमारे पास।
क्रिकेट देखते हो आप?
हाँ बिल्कुल,
ओके, तो मान लो लास्ट ओवर है मैच का और बैट्समैन को सोलह रन चाहिए जीतने के लिए, तो वो थोड़े से टेंशन के साथ बैटिंग करते हैं, मतलब कभी भी जीतते कभी भी हारते हैं, बट एक वो टेंस फीलिंग रहती है।
बराबर है।
जब आप एज अ व्यूअर देख रहे हो आपको भी टेंशन फील होती है, ठीक है, चाहे आप बॉलिंग टीम को सपोर्ट कर रहे हो या बैटिंग टीम को। आई पर्सनली फील कि शायद surgery के पहले भी ऐसी टेंस सिचुएशंस होंगी, हर surgery के पहले ऐसी टेंशन होती है कि सोलह रन चाहिए ये ओवर से, वो वाली वाइब होती है, या मतलब आपने इतनी सारी सर्जरीज कर ली है कि आप अभी धोनी बन चुके हो?
<laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। हर surgery के लिए मेरा खुद का कहना सबको रहता है और मेरे मेरे साथ अभी करीबन 200 डॉक्टर्स का ट्रेनिंग हो चुका है। मैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हूँ। मैं हर एक को यही बोलता हूँ कि ये आपका आखिरी surgery है, ऐसा समझ के काम करो। जब आप ये आपकी आखिरी surgery ऐसे करके काम करोगे ना तो हर surgery अच्छी होगी। कॉम्प्लिसेंसी नहीं चाहिए। हर एक को रोज, अगर किसी को ब्रेस्ट का यानी स्तन का cancer है, मेरे लिए तो रोज का काम है, उसके लिए ज़िंदगी में पहली बार आ रहा है, तो वैसा ही सपोर्ट देना चाहिए। surgery तो हर एक करता है, लेकिन surgery के बाद साइकोलॉजिकल सपोर्ट और उसी प्रिसीजन से, उतनी ही एक्साइटमेंट से, जैसे कि मेरी पहली surgery है जो कि एक्साइटमेंट है वो हर surgery में होना चाहिए। तो डर नहीं लगता, लेकिन surgery का हमको खुशी मिलनी चाहिए कि ये अपने आप के लिए काम कर रहे हैं, कि इतना अच्छा काम करे।
ये गोल्फ के जैसा है, आप खेलो अपने अगेंस्ट ही खेलो, आपका हैंडीकैप कम करते जाओ, आपका कॉम्पिटिटर कोई नहीं है, आपका कॉम्पिटिटर खुद हो।
हम्म।
तो मेरे को तो रोज surgery करते टाइम एक्साइटमेंट होता ही है, लेकिन डर कभी नहीं लगता, क्योंकि top to bottom from politician से लेके इंटरनेशनल सर्जन्स पे मैंने काम किया है, ऑपरेशंस किए हैं, मेरे को डर कभी नहीं लगता। एक बार अंदर कुछ घुसेट दिया तो अंदर के ऑर्गन तो नॉर्मल आदमी के जैसे ही दिखते हैं ना, तो पॉलिटिशियन है तो क्या फ़र्क पड़ता है, हमने को क्या फ़र्क पड़ता है। वो प्रेशर लेना नहीं लेना आपके ऊपर है, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता है कि <laughs> इतना टेंशन से काम करेंगे तो मिस्टेक होएगा।
ओके।
तो बस अंदर गए, भूल जाते हैं सब।
ओके। एक फ्लो,
हाँ, किसी के साथ झगड़ा हुआ है, बीवी के साथ झगड़ा हुआ है, वो सब भूलना चाहिए। उधर जाके आराम से अपना जॉब क्या है, फोकस क्या है, ये इसका पहला बार है, पहली बार है, उसकी पहली बार है, इतनी अच्छी तरह से काम करो कि फाइनली आपको सेटिस्फेक्शन मिले।
जैसे मीडिया दुनिया में ना जब हम राइटिंग स्टार्ट करते हैं या मतलब जब हम शूट भी कर रहे हैं, हम एक फ्लो स्टेट में होते हैं, बस यही है और किसी चीज़ के बारे में सोच रहे नहीं।
बराबर,
आई एम अज्यूमिंग surgery के टाइम भी आप एक फ्लो स्टेट हो जाते
ऐसा ही है, ऐसा ही, ऐसा ही होता है। हमारा ब्रीद वाक्य है, अभी ये इंग्लिश में बोलना चाहता हूँ कि surgery takes place in the mind first and it is only executed on the table.
हैं।
यानी मन में surgery के पूरे स्टेप्स शुरू करने के पहले ही होने चाहिए। सोचना नहीं चाहिए कि अभी नेक्स्ट स्टेप मैं क्या करूँ। ये अगर कर रहे हो ना तो सही नहीं कर रहे हो।
क्रिएटिविटी होती है surgery में जैसे?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, बिकॉज क्या है ना, बॉडी एक ऑर्गन जो है अपना बॉडी जो शरीर है, ये मिरेकल है। अपने को लगता है कि ये एकदम ईजी होएगा, वो डिफिकल्ट जाता है, और अपने को लगता है जो बहुत डिफिकल्ट है वो ईजी जाता है। सो प्रिडिक्टेबिलिटी ये आता नहीं है, और एक्सपीरियंस की वजह से ये सब चीज़ें अपने को मिल जाती है। लेकिन एक्सपीरियंस आने के लिए कई बार खड्डे में भी जाना पड़ता है और खड्डे में जाके वापस उठना पड़ता है। हर बार आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट तो आता नहीं, ह्यूमन बीइंग है, कॉम्प्लिकेशन होते रहते हैं, क्यों हुआ, कैसे हुआ। सो इससे हम सीखते हैं और होते रहता है। लेकिन प्रेडिक्टेबिलिटी में बहुत डिफरेंस है, हर एक का बॉडी अलग है।
तो surgery में स्किल क्या होती है? जैसे I I I don't know how to expand that question, पर मतलब स्पीड होती है स्किल कि आप कितनी झट से कर रहे हो, या नीटनेस होती है स्किल?
नहीं, स्पीड नहीं। Speed is the last thing in surgery. Neatness and precision. कि प्रिसीजन क्या है कि अगर आपको इतना माइंड सेट होना चाहिए कि दर्जी जैसे एक सेंटीमीटर काटता है तो एक ही सेंटीमीटर काटना चाहिए, और वो भी एक लाइन में, जिगजैग नहीं, इतना प्रिसीजन होना चाहिए। और ये प्रिसीजन आने के लिए काफ़ी कुछ ट्रेनिंग का पोर्शन है। So precision and finesse with with what it is done, कि दर्जी कैसा सीता है तो दर्जी सीने के टाइम आगे वाले आदमी को लगना चाहिए ये तो मैं कल करूँ। जब आपकी surgery देखते हुए किसी को लगता है अरे ये तो इतना ईजी है, ये सही surgery है। आपकी surgery को देख के लगेगा हे राम क्या ऐसा तो मैं कभी जिंदगी में ये surgery नहीं करूँ, तो ये बुरी surgery है। तो skill is about precision, making it smooth, एकदम स्मूथली होना चाहिए और अच्छा होना चाहिए। स्पीड हम हमारी ये operation थिएटर में आपको ये कभी वॉच नहीं रखा है। Don't race against the time, not worth it.
Okay.
Human body है, not racing against the time.
Okay. दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे ये वाली प्लेलिस्ट में। सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट देखिए, सीखते रहिए, ग्रो करते रहिए। Happiness through curiosity on the Ranveer Show.